नमस्कार दोस्तों मैं हूँ राजेस और आप देख रहे हैं आपका अपना पसंदिदा यूट्यूब चैनल लर्निंग विद राजेस हमने जीके क्लासिज में इतिहास पार्ट स्टार्ट किया हुआ है जिससे हम दक्षिन भारत के राजवन्सों के बारे में पढ़ रहे हैं आपको भी पता है कि आपने एक्जाम दिये होंगे कि चोल समराज्य से कई बार प्रेशन रिपीट होते हैं इसलिए दक्षिन भारत का महतवपूर्ण राजवन्स माना जाता है चोल समराज्य जिससे कई बार एक्जाम में प्रेशन आते हैं इसलिए मैंने आज की टॉपिक इसे चूज किया है तो देखिए सबसे पहला पॉइंट आता है कि चोल समराज्य के संस्थापक विज्याले माना जाता है तो सबसे पहले आपसे यही प्रेशन पोचा जाएगा कि चोल समराज्य के संस्थापक कोन है आप बताएंगे विज्याले उसके बाद चोल समराज्य की राजधानी का क्या नाम है चोल समराज्य की राजधानी तंजाबूर है जिसे तंजोर भी कहा जाता है आपने पहले कई बार पढ़ा होगा कि जहां राज-राज्य स्वरमंदिर है उसके बाद हम जानेंगे कि चोल समराज्य का सबसे महतवपुर्ण सासक राज-राज प्रथम हुए हैं जिनके यूग में चोल समराज्य का महान यूग माना जाता है ऐसा क्यों कि उनका समराज्य यानि उनका सासन महान क्यों माना जाता है चोल समराज्य के लिए उन्होंने चेर यानि दक्षिन की जो तीन सक्तिया चोल चेर पंडे होते थे उनमें से चोलों के बारे में तो आज हम पढ़ रहे हैं उन्होंने चेर समराज्य को और श्रिलंका को के राजाओं को जीता था तो स्रिलंका के किस राजा महिंद्र पंचम को हराया था इसलिए उनकी ख्याती मानी जाती हैं उनके पास मैतवपून नोशेना होती थी नवी होती थी और तंजाबूर में राज-राजेश्वर मंदिर जिसे व्रिदेश्वर मंदिर भी कहा जाता है उसका निर्मान राज- प्रथम ने करवाया था और अकक्षा साथ में आपने जाना था कि राज-राजेश्वर मंदिर के वास्तुकार कुंजर मलन पेरु थच्चन हैं जिसके बारे में कई बार एस्टेट में प्रशन भी आता है आई होप कि आपको पहला प्रपॉइंट अच्छे से समझ आया होगा कि राज-राज प्रथम के बारे में वेरी-वेरी इंपोर्टेट प्रशन यहां से आता है मैंने कई बार एक्जाम में देखा है कि तंजावूर का राज-राजेश्वर मंदिर किस चोल सासक ने बनवाया और किस के पास महतपुर्ण नोशे ना थी उसके बाद राज-राज प्रथम के बाद राजेंद्र प्रथम चोल सासक बना उन्होंने गंगाई कोंड चोल अर्थात गंगा घाटी की विजय जो की वो उनकी महतपुर्ण विजय मानी जाती है आप से अगला इंपोर्टेंट प्रेशन पूछा जाएगा कि गंगा घाटी की विजय का सुरे किस चोल सासक को दिया जाता है आप जवाब देंगे राजिंद्र प्रथम को और उसके बाद उन्होंने गंगई कौंड चोल यानि गंगा घाटी को जीत कर चोल समराज्य में मिला लिया था तो वहाँ पर एक राजधानी स्तापित की जिसका क्या नाम रखा उन्होंने गंगई कौंड चोल पुरम उसको अपनी राजधानी बनाया आपने बड़ा शु पंगई कोंड चोल कुरम को भी अपनी राजानी बनाया राज्यंद्र प्रथम के बाद राजा धिराज प्रथम चोल समराज्ये के प्रमुख सासक हुए है चेर पांडय संग को उन्होंने तोड़ा जो कि उसकी महान उपलब्दी मानी जाती है और उन्होंने इस विजय के उपलक्स में असमेग गग किया अब आप से प्रेशन पूछा जाएगा कि किस चोल सासक ने चेर पांडय संग को तोड़ा और उसको विजित किया उसके बाद असमेग गग किया आप जबाब देंगे राजा धिराज प्रथम कई बार डिफिकल्ट कि इनमें से चोल समराज्य की सासकों की कौनसी सीरीज सही है तो आपने पढ़ा पहले राजराज प्रथम फिर राजिंद्र प्रथम फिर राजादिराज प्रथम और उसके बाद राजिंद्र दिवितिये राजिंद्र दिवितिये की महानुपलब्दी माने जाती है कल्याणी के चलूक्यों को पराजित करना देखिए चलूक्यों वंस जो है मैं बार बार बता रहा हूँ तीन परकार के चलूक्यों का वर्णन महां पर किया गया है कल्याणी के चलूक्ये वेंगी के चलूक्ये औ घिर राजंत्र द्वीतिय ने कल्यानी के चलुकेगों को प्राजीत किया। उनके बाद वीर राजंद्र चोल वंज्सका मेत्वपुर्णसासक कवा। जिन्हों के राजकेस्री की उपादी हासिल की आप से पूछा जाएगा कि राज केसरी की उपादी से कोन सासक चोल समराज्जे में हुआ है आप बताएंगे वीर राजिंद्र उनके बाद कुलो तुंग प्रथम जो है वो चोल वंस के महतवपुर्ण सासक हुए और उन्हों को करों को हटाने वाला माना गया है यानि करों में रिलेक्शेशन उन्होंने रापरजा को दी अंति महतवपुर्ण सासक राजिंद्र त्रितिय माना जाता है चोल वंस का उसके बाद ये तो हमने चोल समराज्य के पैतपूर्ण सासकों के बारे में पढ़ा अब हम चोल प्रशासन के बारे में पढ़ेंगे क्योंकि ये आपका very very important point बनता है यहां से कि चोल समराज्ये, चोल प्रशासन कैसे काम करते था आपको पता है कि उनके प्रमुख राजा होते थे जैसे अभी आपने पढ़ा राजराज प्रथम, राजिंद्र प्रथम, राजाधिराज प्रथम, राजिंद्र द्वितिय, कुलो तुंग तो वो परमुख राजा जो थे वो महत्तपूर्ण प्रशाषक होते थे सबसे पहले उनकी सहायता के लिए प्रधान सचीव होते थे, जिने ओले नायकम कहा जाता था उनके बाद प्रांत होते थे, यानि केंदर सेंटर में मुखिया प्रशाषन का राजा होता था फिर मुखिया प्रांत होते थे, प्रांतों को मंडलम कहा जाता थे वेरी वेरी इंपोर्टेंट पॉइंट मैंने कई बार एक्जाम में देखा है कि चोल समराज्य के दोरान जो प्रांत होते थे उन्हें क्या कहा जाता था क्योंकि यहां कन्फ्यूजिंग पॉइंट है और कन्फ्यूजिंग पॉइंट एक्जाम में आते हैं उनके यहाँ पर जिला जो होता था उसे वलनाडू कहा जाता था और गाउं का समूज जो होता था उसे नाडू कहा जाता था और गाउं जो होते थे उन्हें कुर्रम कहा जाता था और जादातर जो परशासनिक इकाईयां थी उनकी देखरेक के लिए एक सबाब होती थी लोगों की यानि मैतपुर्ण लोगों की सभा होती थी जिसे सभा कहा जाता था तो आप पढ़ेंगे कि वो सभा चुनी कैसे जाती थी उसके लिए क्या योगताइं होती थी कक्षा साथ NCRT हिस्ट्री में आपने जाना था मैं रिवाइज करवाऊंगा आज तो देखिए आप आपने पढ़ा कि प्रशासन कैसे काम करता था उसके बाद स्थानिय सवसासन कि जो स्थानिय सवसासन जिसमें आपने पढ़ा कि गामों का समू होता था और उसके बाद गाम होते थे जिने कुर्रम कहा जाता था अब जो गामों में कुछ सभाएं होती थी अभी जिसका जिक पर मैंने किया कि सभाएं जो होती थी वो मुख्य कामकाज की देखरेक करती थी गामों में या फिर उच्छ सतर पर भी उत्मेरूर अभिलेक में सथानिय सवसासन का वरणन किया गया है तथा बताया गया है कि सभा की न्यूक्ति कैसे की जाती थी अर्थाथ सभा का सदस्य बन चाहिए यदि आप चोल समराज्य में किसी सभा का सदस्य बनना चाहते हैं तो आपकी उमर 35 से 70 के बीच होनी चाहिए आपको वेदों का ज्यान होना चाहिए आप इमांदार होने चाहिए और आप आपकी खुद की भूमी होनी चाहिए और उस पर आपको टेक्स भी अदा कर ने होना चाहिए ये मैंने आपको एडिशनल पॉइंट बताए कि वहां पर चोल समराज्य में सभा का सदस्य कैसे बना जाता था तो सभाएं कई परकारकी होती थी जैसे उर उर जो होती थी वो सरवसाधारन लोगों की ग्राम सभा होती थी सरवसाधारन जैसे गाम के सभी स सभा जो होती थी वो वरिष्ठ लोगों की सभा होती थी वरिष्ठ लोग जिसका बार-बार जिकर हो रहा है कि सभा होती थी सभा वो वरिष्ठ ब्रामनों की सभा होती और नगरम जो होती थी वो नगरम वैपारियों की सभा होती थी नगरम वेरी वेरी इंपोर्टेंट पॉइंट एक्जाम के लिए पूछा जाएगा कि चोल समराज्य में वैपारियों की सभा को क्या कहा जाता था क्योंकि हमने मोर्य उत्तरकाल गुप्तकाल में पड़ा है जो कि कन्फ्यूजिंग पॉइंट है कहीं पर उन्हें स्रेष्टी कहा जा जो की महत्तपूर्ण क्रिशक होते थी धनी क्रिशानों को विलाल कहा जाता था उनकी कला बड़ी फैमस थी चोल समराज्य की कला बहुती फैमस थी मंदिर निर्मान कला में वो बड़े परशिद थे जैसे आज आपने पढ़ा राज-राज प्रतम ने वुरिदेश्वर मंद मंदिर भी कहा गया है उसका निर्मान करवाया तो इनके जो मंदिर होते थे वो द्रवीड सैली में बने होते थे जैसे कि आप लानेंगे कि जो मंद्र निर्माण की तीन परकार की सलियां होती थी भेशर सलि नागर सलि और dhravid sally के मंदिर जादातर दक्षिन भारतवे Πाई जाते हैं तंजाबूर का राजराजिस्वर मंदिर भी द्राविड सहली का महांतम नमूना माना जाता है और कांशे की मूर्तियों के लिए चोल समराज्य विशाव भर में प्रशिद था ब्रॉंज स्क्लप्चर के लिए जैसे कि आपने आज की वीडियो आपको अच्छे से समझ आए होंगे पॉइंट्स यदि आप मेरी यूट्यूब चैनल पर नए है तो प्लीज सब्सक्राइब चैनल लाइक और शेर ओल्सू थैंक यू और हव गुड नाइट